हेलो दोस्तों, नमस्ते। मैं डॉक्टर एन एस लिल्हारे। आज हम देखेंगे कि Marginal Utility क्या है और Total Utility क्या है। तो इस वीडियो को शुरू करने से पहले हमने Marginal Utility और Total Utility के पहले भी हमने टाइप्स ऑफ utility और utility का मीनिंग क्या है, तो वो ये वीडियो प्लीज़ करके आप देख लीजिए, तभी आपको आगे का जो कॉन्सेप्ट है वो समझ में आएगा। तो फिर से हम देख लेते हैं फिर भी utility क्या है। तो it is a quantitative measure of satisfaction. Utility is the want satisfying power of commodity. उपयोगिता एक क्वांटिटेटिव मेजर ऑफ सेटिस्फेक्शन है, मतलब उपयोगिता के द्वारा हम किसी आवश्यकता को माप सकते हैं। और उपयोगिता यानी क्या, तो किसी वस्तु में आवश्यकता को पूर्ण करने की क्षमता को ही हम उपयोगिता कहते हैं। कोई भी वस्तु में निहित आवश्यकता को पूर्ण करने की क्षमता को उपयोगिता कहते हैं। फॉर एग्जाम्पल, यहाँ पर हम एक उदाहरण, छोटे से उदाहरण के द्वारा समझ सकते हैं। यदि आपको भूख लगी है तो ऐसे में आप क्या करेंगे, चपातीस खाएंगे या चपातीस का कंजप्शन करेंगे। तो जो चपातीस है या रोटी में जो उपयोगिता है वो भूख को शांत करने की है, और इसीलिए उस रोटी में या चपाती में उपयोगिता है, ऐसे हम कहते हैं। तो then question ये अराइज होता है कि कैन utility बी मेजर्ड, क्या हम उपयोगिता को माप सकते हैं? तो then अर्थशास्त्रीय दृष्टिकोण से economics में यदि हम देखेंगे तो उपयोगिता मापन के संबंध में दो कॉन्सेप्ट अवेलेबल है। एक तो है कार्डिनल अप्रोच, जिसको हम कहते हैं गणनावाचक दृष्टिकोण, और नंबर सेकंड है आर्डिनल अप्रोच, जिसे कहते हैं हम क्रमवाचक दृष्टिकोण। तो इन दोनों को हम शॉर्ट में देखेंगे कि गणनावाचक दृष्टिकोण क्या है या कार्डिनल अप्रोच हम किसे कहते हैं। जैसे कि आप जानते हैं utility एक साइकोलॉजिकल फैक्टर है, मनोवैज्ञानिक विचार है, परंतु यहाँ डॉक्टर मार्शल एवं कुछ अन्य अर्थशास्त्रियों के अनुसार उपयोगिता को हम मुद्रा के रूप में माप सकते हैं। एक व्यक्ति किसी वस्तु के लिए उतनी ही कीमत देना चाहता है जितनी उससे उपयोगिता मिलती है। इसे हम इस तरीके से भी बोल सकते हैं, किसी वस्तु के लिए दी जाने वाली कीमत को मोटे तौर पे हम उपयोगिता का माप कहते हैं। उदाहरण के लिए यदि हमको एक पेन खरीदने के लिए अगर दस रुपये देने पड़ते हैं तो यहाँ पर पेन की उपयोगिता दस रुपये के बराबर होगी और इसी को हम कहते हैं गणनावाचक दृष्टिकोण। और गणनावाचक दृष्टिकोण के आधार पे उपयोगिता मापनीय है, उपयोगिता मेजरेबल है, उपयोगिता को हम माप सकते हैं। इस दृष्टिकोण को ही हम गणनावाचक उपयोग गणनावाचक दृष्टिकोण या कार्डिनल अप्रोच कहते हैं। अब गणनावाचक दृष्टिकोण के अनुसार उपयोगिता को गणनावाचक संख्याओं के द्वारा दर्शाया जा सकता है। जैसे किसी वस्तु के पहली इकाई से छः रुपये के बराबर उपयोगिता होना, दूसरी इकाई से चार रुपये के बराबर उपयोगिता होना। तो इस तरीके से हम कार्डिनल अप्रोच में हम किसी इकाई को इकाई को यूटिल में माप सकते हैं या मुद्रा के रूप में हम माप सकते हैं। और ये दृष्टिकोण को ही हम क्या कहेंगे, गणनावाचक दृष्टिकोण कहेंगे या कार्डिनल अप्रोच कहेंगे। और इसका मुख्य आधार डॉक्टर मार्शल ने माना है और मार्शल से समकालीन अर्थशास्त्रियों ने माना है, जहाँ पर हम इसे संख्याओं में माप सकते हैं या संख्याओं के द्वारा माप सकते हैं। दूसरा है आर्डिनल अप्रोच, जिसको हम कहते हैं क्रमवाचक दृष्टिकोण। अब डॉक्टर मार्शल ने कहा कि उपयोगिता को मापा जा सकता है कार्डिनल अप्रोच के थ्रू, बट कुछ ऐसे अर्थशास्त्री जिसमें पेरेटो है, एलन है, हिक्स है, इन्होंने मार्शल के विचार से विचार को खारिज किया, विचार को डिनाई किया, उसके थॉट्स को डिनाई किया और उन्होंने बताया कि यद्यपि जो utility है वो साइकोलॉजिकल फैक्टर है और इसको हम माप नहीं सकते, इसको हम माप नहीं सकते, केवल इसको हम क्रमवाचक संख्याओं के द्वारा या आर्डिनल अप्रोच के द्वारा, जैसे first rank, second rank, third rank के द्वारा बता सकते हैं। और इससे रिलेटेड ही जो आने वाला कॉन्सेप्ट है वो इसके आधार पर आधारित है, जिसको हम कहेंगे इंडिफरेंस कर्व। तो इस तरीके से कार्डिनल अप्रोच के द्वारा उपयोगिता का मापन संभव होता है, जबकि आर्डिनल अप्रोच के द्वारा उपयोगिता का मापन नहीं किया जाता। दोस्तों, हमने उपयोगिता क्या है ये समझ लिया। इसके बाद आता है कि Total utility क्या है और Marginal utility क्या है। तो हम देखेंगे कि Total utility यानी क्या। तो total utility refers to aggregate of utility derived by consumer from all unit of commodity consumed. It is an aggregate of utility from all successive unit of commodity consumed. यहाँ पर कुल उपयोगिता क्या है इसको हम देखेंगे और सीमांत उपयोगिता क्या है ये हम देखेंगे। तो आप देख सकते हैं कि किसी निश्चित समय में उपभोक्ता, एक निश्चित समय में उपभोक्ता विभिन्न इकाइयों का प्रयोग करता है, विभिन्न इकाइयों का उपभोग करता है और उन सारे इकाइयों से मिलने वाले उपयोगिता को ही हम क्या कहेंगे, उप, कुल उपयोगिता कहेंगे। और कुल उपयोगिता घटती हुई दर से बढ़ती है। कुल उपयोगिता कैसे बढ़ती है? घटती हुई दर से बढ़ती है। मतलब शुरुआत में बढ़ेगी और फिर ये इसका जो बढ़ने का जो दर है वो कम होने लग जाएगा। तो ऐसा क्यों होता है? ऐसा क्यों होता है कि उपयोगिता घटती हुई दर से बढ़े? तो आप देख पाएंगे कि Total Utility टेबल में आप देख पा रहे हैं यहाँ कि जब फर्स्ट यूनिट है तो Total Utility 10 है, सेकंड यूनिट उपभोक्ता कंजप्शन करता है तो वो 18 हो जाता है, थर्ड यूनिट 24 हो जाता है, फोर्थ यूनिट कंजप्शन करता है 28 हो जाता है और फिफ्थ यूनिट के आते आते, सिक्स्थ यूनिट के आते आते वो स्थिर होता है और सेवेंथ यूनिट में जब आता है वो तो 28 हो जाता है। तो यहाँ कुल उपयोगिता क्या हो रहा है, यहाँ पर लगातार बढ़ रहा है, मगर बढ़ने का दर घटती हुई दर से, पहले 10 से बढ़ा, फिर 8 से बढ़ा, फिर 6 से बढ़ा, फिर 4 से बढ़ा, फिर 2 से बढ़ा, फिर 0 हो गया, 0 से बढ़ा और फिर माइनस टू से बढ़ा। तो ऐसा क्यों हो रहा है? तो यहाँ टोटल उपयोगिता क्या है, एक निश्चित समय में उपभोक्ता जितनी इकाइयों का उपभोग करता है तो उन सारे इकाइयों से मिलने वाली सीमांत उपयोगिता के योग को ही हम Total Utility कहते हैं। तो then इसको हम ग्राफ में भी, इसको हम टी यू इक्वल टू समेशांक एम यू, मतलब कुल उपयोगिता क्या है, सभी सीमांत उपयोगिता का जोड़ है या योग है। तो then इसके बाद हम देखते हैं सेकंड है Marginal Utility. अब Marginal Utility क्या है? तो marginal utility refers to the additional utility derived by a consumer from an additional unit of commodity consumed. In other words, it is the addition made by the last unit of commodity consumed. मतलब यहाँ सीमांत उपयोगिता का अर्थ है किसी वस्तु की एक अतिरिक्त इकाइयों का उपभोग करने से जो कुल उपयोगिता में वृद्धि होती है तो उसे ही हम सीमांत उपयोगिता कहते हैं। बोल्डिंग ने यहाँ बहुत खूबसूरत तौर पे डिफाइन किया है, किसी वस्तु की मात्रा सीमांत उपयोगिता कुल उपयोगिता में वृद्धि है जो कि उपभोग में एक और ज़्यादा इकाई के परिणाम स्वरूप होती है। तो then सीमांत उपयोगिता क्या है कि हम निश्चित समय में विभिन्न इकाइयों का उपयोग करते हैं तो जो लास्ट इकाई से मिलने वाली उपयोगिता है तो उसी को हम कहेंगे सीमांत उपयोगिता। अब हम कुल उपयोगिता और सीमांत उपयोगिता को टो-, सीमांत उपयोगिता और कुल उपयोगिता को सारणी के द्वारा या टेबल के द्वारा समझ सकते हैं। तो देखते हैं आप सारणी में कि Marginal Utility फर्स्ट इकाई कंजप्शन करने से टेन यूनिट है, सेकंड इकाई कंजप्शन करने से एट यूनिट यूटिल के बराबर है, थर्ड इकाई कंजप्शन करने से सिक्स यूटिल के बराबर है एंड फोर्थ इकाई से फोर यूटिल के बराबर है। तो इस तरीके से Marginal Utility क्या हो रहा है, कम हो रहा है। तो Marginal Utility जब, जब एक उपभोक्ता पहली इकाई का, फर्स्ट इकाई का यूनिट्स का उपभोग कर रहा है तो उसको Marginal Utility टेन मिला। सेकंड इकाई का उपभोग करने से उसमें Marginal Utility कम हुआ है। ये क्यों हुआ है? क्योंकि यहाँ पर जैसे जैसे हम उपभोग को बढ़ाएंगे तो हमारी आवश्यकता की संतुष्टि कम होते जाएगी। जैसे यहाँ पर आप उदाहरण ले लें कि यदि आ, आप भूखे हैं और भूखे हैं ऐसे समय में आप चपातीस की वेरियस यूनिट्स को कंजप्शन करेंगे, वेरियस इकाइयों को कंजप्शन करेंगे। मान लीजिए आप फर्स्ट चपातीस खाते हैं तो उसमें मान के चलिए टेन यूटिल के बराबर आपको यूटिलिटी मिलता है, मतलब आपका पेट थोड़ा भरा। देन सेकंड रोटी जब आप खाएंगे तो आपका पेट पूरा भरा, मगर सेकंड चपाती से आपको उतनी उपयोगिता नहीं मिलेगी जितनी सेकंड यूटिल्स या सेकंड रोटी से मिला, क्योंकि आपको आपका जो भूख है उसकी तीव्रता पहले रोटी खाने से कम हो जाएगी। और जैसे ही तीसरी रोटी आप खाएंगे तो आपका भूख और कम हो जाएगा। जैसे ही चौथी रोटी खाएंगे आपका भूख और कम हो जाएगा। It means जैसे जैसे आगे रोटियों की संख्या आप बढ़ाते जाएंगे आपकी भूख मिटते जाएगी और इसीलिए यहाँ पर Marginal Utility भी कंटिन्यूअस कम होते जाएगा। एक ऐसी अवस्था आएगी कि आपका भूख पूरी तरह से शांत हो जाएगा। जिस अब भूख शांत होना इसका मतलब आप पूर्ण संतुष्टि को प्राप्त कर लेंगे। इसके बाद भी यदि आप रोटी खाते हैं तो या तो वो रोटी आपका पेट को ख़राब कर देगा, मतलब आपको निगेटिव यूटिलिटी देगा या निगेटिव उपयोगिता गेन करेगा, और इसके बाद आ, किसी उपभोक्ता के लिए उपभोग करना उपयोगी नहीं होगा, अनुपयोगी होगा या निगेटिव यूटिलिटी होगा। अब हम देखेंगे कि इन दोनों के बीच में क्या संबंध है, मतलब कुल उपयोगिता और सीमांत उपयोगिता के बीच में क्या संबंध है, ये हम बताने की कोशिश करेंगे कि ये संबंध को बताते समय आप देखेंगे कि ग्राफ्स के थ्रू आप देखने जाएंगे तो शुरुआत में, मतलब जब उपभोक्ता फर्स्ट यूनिट का कंजप्शन कर रहा है तो देन यहाँ पर कुल उपयोगिता, Total Utility और Marginal Utility, Utility दोनों सेम है, दोनों बराबर है। जैसे consumer अगले इकाइयों पर आता है तो you-, Total Utility कम होते हुए या घटते हुए दर से बढ़ते जाती है, जिसको आप टी यू ग्राफ पर देख पा रहे हैं, घटते हुए दर से बढ़ रही है। पहले टेन, फिर टेन प्लस एट एटीन, फिर eighteen plus six twenty four, twenty four plus four twenty eight, twenty eight plus two thirty, thirty plus three thirty और थर्टी माइनस टू ट्वेंटी एट। तो इस तरीके से टी यू हर अगले इकाइयों में घटते हुए दर से बढ़ रही है। और जबकि यहाँ पर जैसे जैसे उपभोक्ता अनेक वस्तुओं के उपभोग करता है, वैसे वैसे हर अगले इकाई में Marginal Utility घटते हुए घटते जाती है। जैसा कि आपने डिमांड कर्व देखा, Marginal Utility घटते जाती है। पहले टेन, फिर एट, फिर सिक्स, फिर फोर, फिर टू, जीरो, टू, माइनस टू। तो इसी को हम यमू एम यू के द्वारा ग्राफ पर बताएं। ये ग्राफ, ये मतलब यहाँ पर सीमांत उपयोगिता क्या होगी, एक निश्चित बिंदु तक धनात्मक है, फिर शून्य हो जाता है, फिर ऋणात्मक होता है। और इसका जो स्वभाव है वो ऋणात्मक ढाल होता है, मतलब हर अगले इकाई से मिलने वाली सीमांत उपयोगिता कम होते जाएगी। इसके विपरीत जो कुल उपयोगिता है वो घटते हुए दर से बढ़ती है और ये हमेशा धनात्मक होगी, ये हमेशा धनात्मक होगी। तो then जब सिक्स इकाई का उपयोग किया जाता है तो रोटियों का उपभोग किया जाता है उपभोक्ता के द्वारा, तो यहाँ पर आप देखते हैं कि यहाँ पर कुल उपयोगिता अधिकतम है, थर्टी यूनिट है, थर्टी यूनिट है। तो मतलब जब कुल उपयोगिता अधिकतम है तब यहाँ पर एम यू या सीमांत उपयोगिता जीरो है। मतलब यहाँ पर हम इसको ये बोल सकते हैं कि जहाँ पर Total Utility मैक्सिमम होगा वहाँ पर जो Marginal Utility ज़ीरो होगा। इसका मतलब ही है कि यहाँ पर जो उपभोक्ता है वो अपने मैक्सिमम संतुष्टि को गेन करेगा, अधिकतम संतुष्टि को गेन करता है। इसके बाद भी यदि वो कंजप्शंस को बढ़ाता है, मतलब सेवन्थ यूनिट पर जा, जाता है, तो सेवन्थ यूनिट पर जैसे ही वो जाएगा टी यू थर्टी से घटकर ट्वेंटी एट हो गया और एम यू या मार्जिनल जीरो से घटकर माइनस टू हो गया। तो जहाँ जैसे ही सीमांत उपयोगिता ऋणात्मक होगा कुल उपयोगिता गिरने लगती है या कुल उपयोगिता कम होने लगती है। तो जहाँ पर सीमांत उपयोगिता ऋणात्मक होगा वहाँ पर कुल उपयोगिता कम होने लग जाएगी। तो इस तरीके से आज हमने कुल उपयोगिता क्या है और सीमांत उपयोगिता क्या है ये हमने देखा, और इनके बीच में संबंध क्या है ये हमने देखा। आने वाले वीडियो में और भी हम देखेंगे कि Law of dmu क्या है। तब तक के लिए वीडियो पर बने रहिए। मिलते हैं।